रूस के पूर राश्पती दिमित्री मेद्विदेव इन दिनों के ऐसा ख्वाब देख रहे हैं जिसके बारे में खुद राश्पती व्लादमिर पुतिन तक ने भी नहीं सोचा होगा और मेद्विदेव का ये ऐसा ख्वाब है जिसकी जमीनी स्तर पर अभी तक कोई हकीकत नजर नहीं आ रही दिमित्री मेद्विदेव का कहना है कि जल्द ही या फिर बाद में पश्चमी देश युक्रेन से युद्ध खत्म करने के लिए रूस से बाचीत की भीक मांगेंगे मेद्विदेव का कहना है कि इसमें कुछ वक्त लगेगा पश्चमी देशों की सरकारे बदलेंगी और वो ठकेंगे और युक्रेन युद्ध को समाप्त करने के लिए बाचीत की गोहार लगाएंगे पश्चमी देश उस सोच से कभी आगे नहीं बढ़ेंगे जहां से उनके हितों को बहुत नुक्सान पहुँचना शुरू होगा उनके लिए रूस द्वारा छेड़ा गया युद्ध, उबाउ, महंगा और आप्रासंगिक हो जाएगा मेद्विदेव का कहना है कि हमारे पास कोई विकल्प नहीं है या तो हमें उनके शतुर्ता पून राजनीतिक साशन को खत्म करना होगा या फिर एक जूट पश्चमी देश रूस को टुकडों में बाड़ देंगे हाला कि दिमित्री ने अभी तक ये साफ नहीं किया है कि पश्चमी देश कब और कैसे रूस से बाच्चीत की भीग मांगेंगे हाला कि उनका ये जरूर कहना है कि युक्रेन के खिलाफ रूस का गुस्सा अस्तित्ट की एक जंग है ताकि रूस युक्रेन पर पूरी तरह से अपना नियंत्रन रखे